श्याम भक्तों, अगर आप दुखी रहते हैं, किसी भी बात को लेकर परेशानी में हैं, तो आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा कि आपको अपने इस दुख से किस प्रकार से छुटकारा मिलेगा। क्या आपको ऐसा करना चाहिए जिससे आप दुखी ना रहे और भगवान की पूजा आप बिना दुख के साथ करते रहे। तो श्याम भक्तों, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा।
bhajan mntra shakti, एक प्रार्थना भगवान से।
अब सभी श्याम भक्तों को jai shree shyam. श्याम भक्तों कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं अच्छे ही होंगे। तो श्याम भक्तों, दुखी होने पर हमें क्या करना चाहिए, इस बात को जानने से पहले हमें ये जानना चाहिए कि हम आखिर दुखी क्यों होते हैं, दुख का कारण क्या है। श्याम भक्तों, दुख के बहुत सारे कारण हो सकते हैं, जैसे किसी व्यक्ति की घर परिवार में मृत्यु हो जाना, किसी की जॉब छूट जाना, किसी का कोई उम्मीद टूट जाना या किसी का परीक्षा में बार-बार असफल हो जाना। तो श्याम भक्तों, इस प्रकार से दुखी होने के बहुत सारे कारण हैं जिसके कारण से हम हर वक्त दुखी रहते हैं। और दुख ऐसा होता है कि अगर हमारे पास पैसा नहीं है तब भी हम दुखी हैं, और अगर पैसा ज़्यादा है फिर भी हम दुखी हैं। तो दुख हमारा कभी पीछा नहीं छोड़ता है, परंतु इससे पीछा छुड़ाने का हमें तरकीब आना चाहिए, क्योंकि श्याम भक्तों, अगर हम हर वक्त दुखी रहेंगे तो इसका सीधा प्रभाव हमारे मस्तिष्क पे पड़ता है, और जब हमारी मस्तिष्क पे इसका प्रभाव पड़ेगा तो पूरे शरीर पर इसका प्रभाव देखने को मिल जाता है, जिसके कारण से हम काफ़ी बीमार हो जाते हैं, काफ़ी हताश हो जाते हैं और हमें कोई चीज़ नज़र नहीं आती। और उसके बाद हम क्या करते हैं, कोई गलत कदम उठाने का संकल्प लेते हैं। तो इससे कैसे बचा जाए श्याम भक्तों, क्या ऐसा काम करें जिससे हमें इन दुखों से मुक्ति मिल जाए? चलिए जानते हैं इस बातों को। श्याम भक्तों, सबसे पहले अगर बात करें, अगर आप किसी कारण से दुखी हैं तो अपने उस दुख को स्वीकार करें, यानी आप दुखी हैं ये आपको स्वीकार करना होगा। श्याम भक्तों, अपने दुख को दबाने या नज़रअंदाज करने से पहले अपने आप से कहें कि हाँ, आप दुखी हैं। श्याम भक्तों, इंसानी भावनाएं जो होती हैं वो जटिल होती हैं और दुख उनमें से एक है। श्याम भक्तों, जब हम अपनी भावनाओं को मान्यता देते हैं तो हम उनसे निपटने का पहला कदम उठाते हैं। श्याम भक्तों, हमें ये ज़रूर समझना चाहिए कि ये जो दुख हमें मिला है ये अस्थायी है, यानी हमेशा के लिए नहीं है, ये कुछ पल के लिए आया है और उसके बाद ये दुख जाने वाला है। अगर हम अपने मन को इस प्रकार से समझाने में कामयाब हो जाते हैं, हम अपने आप को समझाने में कामयाब हो जाते हैं, तो यकीन मानिए श्याम भक्तों, आपके मन को बहुत ही ज़्यादा शांति मिलने वाली है। श्याम भक्तों, आपको अपने दुख का असली कारण पहचानना होगा, आपको जानना होगा कि आप किस कारण से परेशान हैं और उस परेशानी को समझिए, उस पर अमल करिए कि ये हमेशा के लिए नहीं आया और ये जो दुख है क्या ये हमेशा के लिए रहने वाला है, क्या ये समाप्त नहीं होने वाला है, श्याम भक्तों, ऐसी बात नहीं होती। जब दिन होता है तो रात भी होती है, तो ये आपको समझना चाहिए। रात के बाद उजाला होता ही होता है, यानी दुख हमेशा रहने वाला नहीं है। यह आपको अपने मन को समझाना ही होगा। श्याम भक्तों, जब आप दुखी हो जाते हैं तो आपको खुद को समय ज़रूर देना चाहिए। यानी अगर आप खुद को समय नहीं देंगे और तुरंत ही कुछ ना कुछ डिसाइड कर लेंगे तो समझ लीजिए आप बुजदिल हैं, यानी आप दुखों से डरकर भागने वालों में से है। आपको दुखों से डर के भागना नहीं चाहिए, बल्कि उसका सामना करना चाहिए, डटकर सामना करना चाहिए और एक वीर के भांति आपको सामना करना होगा। ये जो दुख है ये कुछ पल के लिए आया है, ये बाबा श्याम आपकी परीक्षा ले रहे हैं, ये कठिन स्थिति है जो आपके समक्ष घटित हुई है। इसके स्रोतों को पहचानिए, ये दुख आपको कहाँ से आया है? क्या ये दुख सिर्फ आपके साथ ही घटित हुआ है या ये दुख किसी और के साथ घटित नहीं होगा? तो ऐसे मन में आपको विचार सोचना चाहिए, समझना चाहिए। अगर वो दुख क्षणिक रहने वाला है, मान लीजिए श्याम भक्तों, मैं आपको एक उदाहरण के जरिए बताता हूँ। मान लीजिए आपने एक महंगा फ़ोन खरीदा और वो फ़ोन आपका गिर के टूट जाता है, या अगर आपका वो फ़ोन चोरी हो जाता है, तब आपके मन में अत्यधिक दुख पैदा होता है और आप इतने ज़्यादा दुखी हो जाते हैं, इतने ज़्यादा चिंतित हो जाते हैं कि मेरा इतना महंगा फ़ोन टूट गया, अब मेरा क्या होगा, अब इसका क्या होगा। परंतु श्याम भक्तों, ये जो दुख है ये हमेशा रहने के लिए नहीं आया है, क्योंकि आप उस फ़ोन को लेकर हर वक्त दुखी तो नहीं रहोगे, ये क्षणिक दुखी है और जैसे ही उसका समाधान आपको मिल जाता है तो वो दुख आपका दूर हो जाएगा। परंतु श्याम भक्तों, जब व्यक्तिगत हानि होती यानी किसी परिवार में किसी की मृत्यु हो जाती है तो वो जो दुख होता है वो बहुत ही बड़ा दुख होता है और ऐसे जो दुख है वो हर परिवार को एक ना एक दिन देखना ही होगा। तो अपने आप को इस प्रकार से मजबूत बना के रखना चाहिए, इस प्रकार से कठोर बना के रखना चाहिए। हमें ये समझना चाहिए कि ये दुख का स्रोत क्या है। श्याम भक्तों, अगर आपकी कोई नौकरी चली गई है और आप चिंता में बैठे रहते हैं कि अब आपके पास कोई नौकरी नहीं है, आपका घर का गुजारा कैसे चलेगा, आप अपने घर का किराया कैसे देंगे, इस तरह की बहुत सारी चिंताएं आपको घेर लेगी, आपके मन को व्यथित कर देगी, जिसके कारण से आप अत्यधिक दुखी हो जाएंगे। परंतु श्याम भक्तों, उसका समाधान आपको खोजना है, किस प्रकार से आपको उस दुख से बाहर निकलना है। अगर एक नौकरी चली गई तो ऐसा नहीं है कि दुनिया में और नौकरियां नहीं होगी और नौकरियां नहीं हैं। श्याम भक्तों, अगर आपकी एक नौकरी चली गई तो दुनिया में लाखों नौकरियां हैं, आपको खोजना होगा, सर्च करना होगा। और ऐसा माना जाता है कि ढूंढने से तो भगवान भी मिल जाते हैं। परंतु श्याम भक्तों, अगर आपको तब भी कोई नौकरी नहीं मिले तो श्याम भक्तों, आपको खुद का कोई ऐसा काम करना चाहिए जिसमें लागत कम हो और आमदनी ज़्यादा हो। तो श्याम भक्तों, ऐसे विचार, ऐसी सोच के लिए भगवान ने हमारी बुद्धि बनाई है, हमें अकल दिया है, तो हमें अपनी बुद्धि से सोचना चाहिए। यानी हमें ये सोचना चाहिए कि अगर हमें नौकरी नहीं मिली तो इसके पीछे भगवान का कोई विशेष उद्देश्य होगा। यानी भगवान ये नहीं चाहते कि आप नौकरी ना करें, यानी भगवान ये चाहते हैं कि आप नौकरी देने वाले बने। यानी श्याम भक्तों, हर चीज़ हर समय किसी को तुरंत तुरंत नहीं मिल जाती, उस चीज़ को पाने में समय लग सकता है।
थोड़ा तप करना पड़ता है, थोड़ा कठिन परिश्रम करना पड़ता है। श्याम भक्तों, आप सभी जानते हैं जैसे कि पहले ऋषि मुनि पहले तपस्या वगैरह करते थे, कठिन तपस्या करते थे, सालों साल तपस्या करते थे, तब जाकर भगवान के उन्हें दर्शन होते थे और भगवान से अपने लिए कोई वर वगैरह मांग पाते थे। श्याम भक्तों, ये कलयुग है और इस कलयुग में आपके साथ बहुत सारी ऐसी चीज घटित हो सकती है जिसके कारण से आप दुखी रह सकते हैं, परेशान रह सकते हैं। एक बहू अपने सास से परेशान रह सकती है, एक सास अपने बहू से परेशान रह सकती है, एक बेटा अपने पिता से भी परेशान रहता है, एक पिता अपने बेटे से भी परेशान रहता है, एक पत्नी अपने पति से परेशान रह सकती है, क्योंकि अगर उसका पति शराबी है तो वो परेशान रह सकती है, दुखी रह सकती है। तो दुख के बहुत सारे कारण हैं, उन कारणों को हमें पहचानना होगा और हमें खुद को समय देना होगा। यानी अगर आपने दुख के स्रोतों को पहचान लिया और दुख के स्रोतों को पहचानने के बाद अगर आप खुद को समय देते हैं, सोचते हैं कि इस दुख से हमें किस प्रकार से मुक्ति मिलेगी, इसके लिए हमें कौन सा उपाय करना चाहिए, क्या काम करना चाहिए, तो यकीन मानिए आपके वो दुख दूर होने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा। क्योंकि श्याम भक्तों, बहुत सारे परिवार के लोग ऐसे हैं कि जो वो हमेशा बीमार रहते हैं, किसी का घुटने का प्रॉब्लम है, किसी अगर बच्चे का जन्म हुआ तो वो एबनॉर्मल है, अब माता पिता को जीवन भर उस एबनॉर्मल बच्चों की सेवा करनी है, तो एक माता पिता उसके कारण से दुखी है। परंतु श्याम भक्तों, वो दुख दुख नहीं है, वो आपके कर्मों के हिसाब से आपको कार्य मिला है, सेवा कार्य मिला है। अगर मान लीजिए हमारे घर में कोई एबनॉर्मल बच्चा होता है तो भगवान ने हमें ये विशेष कार्य करने के लिए सौंपा है कि हम उसकी सेवा करें। हमारे शरीर में जितने दिन जान है हम उसकी सेवा भाव के साथ सेवा करते रहे और यकीन मानिए उस लायक भगवान हमें उस समय बना देते हैं कि हम उसकी सही से सेवा कर सके। श्याम भक्तों, कोई भी गलत कदम उठाने से पहले आप अपने आप को समय दीजिए, खुद को समय दीजिए, खुद के बारे में सोचिए, खुद से प्यार ज़रूर करिए। श्याम भक्तों, अगली बात करें तो आपको संवाद करना चाहिए। संवाद मतलब ये होता है कि आपको बातचीत करना चाहिए। यानी बहुत सारे लोग दुखी होकर एकदम चुपचाप हो जाते हैं, किसी से अपने दुखों को कहते नहीं है, मन ही मन अपने दुखों को बिठा कर रखते हैं और कोई गलत डिसीजन ले लेते हैं। तो श्याम भक्तों, ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए। अगर आप किसी कारण से दुखी हैं, उस दुख को अपने परिवार के साथ डिस्कस ज़रूर करें। अगर आपको अपने परिवार पर विश्वास है तो एक बार विश्वास के साथ बाबा श्याम का नाम लेकर अपने उस दुख को परिवार के साथ डिस्कस ज़रूर करें। अगर आप एक छात्र हैं तो अपने माता-पिता से अपने दुखों को ज़रूर बोलें। अगर आपको कोई भी परेशानी है क्लास से रिलेटेड, क्लास में कोई परेशान करता है तो ज़रूर अपने माता-पिता को अपने दुखों के बारे में बताएं, वो ज़रूर इसका समाधान करेंगे। श्याम भक्तों, अगर आपकी जॉब वगैरह नहीं है, जॉब वगैरह चली गई है और आप कर्ज ले लेके परेशान हो रहे हैं, दुखी हो रहे हैं, चिंतित हो रहे हैं, आपकी नौकरी अभी तक नहीं मिली है, पैसे वगैरह की बंदोबस्त नहीं हो रही है, तो इसके लिए आप अपने माता-पिता से भी बात कर सकते हैं या आपका जो सबसे भरोसेमंद मित्र है उससे आप बात कर सकते हैं। मतलब श्याम भक्तों, कहने का मतलब ये है कि अगर आप ज़्यादा दुखी हैं, परेशान हैं और कोई रास्ता नहीं मिल रहा है तो सबसे पहले अपने सगे संबंधियों को आपको अपने दुख के बारे में बताना ज़रूर चाहिए।
चाहे आप कैसी भी स्थिति में हो, चाहे आप कैसी भी परेशानी में हो, एक बार उनके नॉलेज में ज़रूर डालें। कोई भी डिसीज़न खुद से ना ले ले, गलत कदम उठाने का डिसीज़न खुद से नहीं लेना चाहिए। पहले उनको बताना चाहिए, फिर वो आपको कोई राय देंगे, थोड़ा डांटेंगे, थोड़ा समझाएंगे, वो आपको अपना राय देंगे, उस राय को आपको सुनना चाहिए। श्याम भक्तों, अगर आपका कोई भी सुनने वाला नहीं है, अगर आपको लग रहा है इनमें से कोई भी मेरी बात सुनने लायक नहीं है या कोई भी मेरी बातों को रिस्पॉन्स सकारात्मक भाव के साथ नहीं दे रहा है, तब भी आपको निराश होने की ज़रूरत नहीं। तब आपको क्या करना चाहिए, तब आपके पास एक रास्ता है। तब आपको श्याम भक्तों, आपके घर में बाबा श्याम विराजमान है, बाबा श्याम के समक्ष जाकर अपनी सारी बातों को एकांत में जाकर बोलिए, भगवान को बोलिए अपनी सारी बातें। और यकीन मानिएगा श्याम भक्तों, अगर भगवान से पूरे भाव के साथ अपनी बातों को रखेंगे तो आपका मन हल्का हो जाएगा। जिस प्रकार से आप अपने परिवार के समक्ष अपनी बातों को रखेंगे, उसी प्रकार से आप अपने भाव को भगवान के समक्ष भी रख सकते हैं। अगर आपको लग रहा है कि आपका कोई सुनने वाला नहीं है, यानी भगवान भले ही जवाब नहीं देते हों वहाँ पर आपके समक्ष, परंतु वो सुनते सारी बात है। श्याम भक्तों, आपको संवाद जरूर करना चाहिए, आपको अपने दुखों से मुक्ति जरूर मिलेगी। श्याम भक्तों, अगर आप बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में हैं, दुखी हो चुके हैं और अगर आपको इन सबसे भी बात नहीं बन रहा तो आप मनोचिकित्सक को ज़रूर दिखाएं, मनोचिकित्सक से भेंट ज़रूर करें, उनको अपनी समस्या के बारे में बताएं तो वो आपको सही राय, सही ज्ञान भी ज़रूर देते हैं। श्याम भक्तों, अगली बात करें तो आपको ध्यान और आत्मचिंतन करनी चाहिए। यानी अगर आपको लग रहा है कि आप बहुत ज़्यादा दुखी और परेशान हैं तो आपको बाबा श्याम का ध्यान करना चाहिए। यानी सुबह सुबह जल्दी उठ जाना चाहिए आपको। और जिस प्रकार से आप योगा करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, तो योगा एक्सरसाइज करने के साथ साथ खुले वातावरण में यानी शांत वातावरण में बैठकर थोड़ी देर बाबा श्याम का ध्यान करिए। यानी बाबा श्याम के उस मुख का स्मरण करिए जो आप Khatu धाम में जाकर दर्शन करके आते हैं। और इसके साथ साथ जो पांच शक्तिशाली जो अक्षर हैं, जो कि ओम श्री श्याम देवाय नमः, इस मंत्र का उच्चारण जरूर करें और भगवान का चित्रण अपने मस्तिष्क में जरूर करें और भगवान से अपने दुखों को निवारण करने की प्रार्थना करें। श्याम भक्तों, इस प्रकार से अगर आप सुबह सुबह उठकर शांत वातावरण में बैठकर, अकेले में बैठकर भगवान के समक्ष चिंतन करते हैं, भगवान का स्मरण करते हैं और अपने आप को इस प्रकार से रखते हैं कि जैसे कि आप Khatu धाम में उपस्थित होकर बाबा श्याम के समक्ष खड़े होकर ये सारी बातें कर रहे हैं, तो यकीन मानिए श्याम भक्तों, आपको अपने दुखों से जरूर मुक्ति मिल जाएगी। श्याम भक्तों, आपको अपने दुखों से मुक्ति के लिए आपको अपने शरीर को स्वस्थ रखना होगा। अगर आपका शरीर बीमार रहता है तो कहते हैं कि बीमार शरीर में जो हमारा मस्तिष्क है वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाता है, दिमाग की सोचने समझने की शक्ति जो होती है वो कम होने लगती है, फिर हम सही डिसीज़न नहीं ले पाते। हमारे मस्तिष्क में सिर्फ नकारात्मक भाव होते हैं, हम भगवान की शक्तियों को अनदेखा करते हैं। हमारे मन में ये भाव उत्पन्न होने लगते हैं कि भगवान कुछ नहीं करते, भगवान हमारी सिर्फ परीक्षा लेते रहते हैं, भगवान हमारे काम नहीं बनाते।
भगवान सिर्फ हमें दुखी रखते हैं। इस तरह के मन में भाव आ जाते हैं और इस तरह के जो भाव अगर हम ले आते हैं तो ये हमें और दुखी करते हुए चले जाते हैं। तो श्याम भक्तों, अपने शरीर को सबसे पहले स्वस्थ रखना चाहिए, क्योंकि स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मन का वास होता है और अगर आपका मन स्वस्थ रहेगा तो आपका शरीर स्वस्थ रहेगा। श्याम भक्तों, मानसिक स्वास्थ्य और शारीरिक स्वास्थ्य एक दूसरे के पूरक हैं, यानी अगर इन दोनों में से कोई भी कम हुआ तो समझ लीजिए हमारे दुखों का अंत नहीं है। श्याम भक्तों, तो उदाहरण के तौर पे बता दूं कि अगर हमारा मस्तिष्क सही से काम नहीं करेगा, अगर हमारा मन सही प्रकार से नहीं सोचेगा तो हम सही से कोई काम नहीं कर सकते, हम किसी चीज़ का सही गलत का डिसीज़न नहीं ले सकते। उस समय श्याम भक्तों लोग हमें पागल कह सकते हैं, क्योंकि हम पागलों की तरह हरकत करने लग जाएंगे अगर हमारा मन स्वस्थ नहीं हुआ तो। तो श्याम भक्तों, मन को स्वस्थ रखने के लिए आपको पर्याप्त नींद लेनी चाहिए, आपको योगा वगैरह करनी चाहिए ताकि आपका शरीर स्वस्थ रहे। श्याम भक्तों, अगर आप व्यायाम या योगा वगैरह करते हैं तो शरीर में एंड्रोफिन नामक स्राव होता है और ऐसा माना जाता है कि ये स्राव आपके पूरे शरीर के लिए लाभदायक होता है और आपको मानसिक रूप से बेहतर महसूस कराने में लाभदायक सिद्ध होता है। यानी श्याम भक्तों, अगर मन से दुखी वगैरह हैं तो आपको बेहतर महसूस होगा अगर आप एक्सरसाइज वगैरह करते हैं तो। श्याम भक्तों, अगली बात करें तो आपको रचनात्मक कार्य करने चाहिए, यानी अगर आप कुछ ज़्यादा दुखी हो जाए, कुछ ज़्यादा परेशान हो जाए तो आप अपने मन को लगाकर कोई रचनात्मक कार्य कर सकते हैं। यानी श्याम भक्तों, आप अपने आप को सकारात्मक रखने के लिए अच्छी अच्छी बुक्स वगैरह पढ़ सकते हैं। जो श्याम भक्तों आपकी पहले हॉबी थी वो आप हॉबी आप छोड़ चुके हैं, अब आप हमेशा दुखी रहने लग गए, उन सभी बातों को आपको सोचना है, महसूस करना है कि आपकी हॉबीज़ क्या है। तो श्याम भक्तों, इस प्रकार की रचनात्मक कार्यों में आपको भाग लेना चाहिए। अपने मन को हमेशा ऐसी जगह लगा के रखें जिससे आपका मन दुखी ना हो। अगर आपका मन बिजी रहेगा और रचनात्मक कार्यों में लगा रहेगा तो आपके जो दुख है धीरे-धीरे करके दूर हो जाएंगे। श्याम भक्तों, अगली बात करें तो आपको आत्म करुणा विकसित करना होगा अपने अंदर। आत्म करुणा का मतलब ये होता है कि अगर आप किसी कारण से दुखी होते हैं तो अपने आप को दोष देने लगते हैं और ये सोचने लगते हैं कि कि ये दुख जो आपको मिला है इसके कारण आप खुद ही हैं। इतने ज़्यादा अपने आप को लेकर कठोर हो जाते हैं कि आप अपने आप को दोषी मानने लग जाते हैं। तो श्याम भक्तों, ऐसे कंडीशन में आपको क्या करना है, आपको दोषी नहीं मानना है, क्योंकि श्याम भक्तों दुख के बहुत सारे कारण होते हैं जो कि मैंने पहले ही वीडियो में आपको बताया है। अगर श्याम भक्तों ये दुख आपके कारण भी आया हो तो आपको खुद को दोषी बिल्कुल नहीं मानना चाहिए, क्योंकि श्याम भक्तों ये जो दुख है ये क्षणिक है, कुछ क्षणों के लिए आया है। तो इससे लड़ने की क्षमता आपके अंदर होना चाहिए। इससे लड़िए, इससे घबराइए मत, इससे भागिए मत। और सबसे बड़ी बात, खुद से प्यार करना सीखिए। यानी जब तक आप खुद से प्यार करना नहीं सीखेंगे ये दुख आपका पीछा नहीं छोड़ने वाला है।
श्याम भक्तों, आप जिस भी कठिन परिस्थिति में अभी आप जी रहे हैं, परेशान हो रहे हैं, दुखी हो रहे हैं, अगर आप ये video देख रहे हैं तो यकीन मानिए, अगर आप इन बातों को ध्यान में रखते हैं, इन बातों पर अमल करते हैं, तो वो दिन दूर नहीं जब आपके दुख धीरे धीरे करके दूर हो जाएंगे और आप अपने आप से प्यार करने लगेंगे। श्याम भक्तों, हमेशा ये बात को ध्यान रखें कि हर किसी के जीवन में कठिन समय आता है और इस कठिन समय से निपटने के लिए हमें हमेशा तैयार खड़े रहना चाहिए, ना कि एक बुजदिल के भांति इन दुखों से डरकर हमें भागना चाहिए, बल्कि इनका डटकर हमें सामना करना चाहिए। जब तक हमारे अंदर जान है, जब तक हमारा ये शरीर बलवान है, हमें अपने दुखों से डटकर लड़ते रहना चाहिए, यही बाबा श्याम कहते हैं और इन बातों को आपको ज़रूर सोचना चाहिए। श्याम भक्तों, अगर इस video से कुछ प्रेरणा मिली हो तो कमेंट बॉक्स के माध्यम से अपने बहुमूल्य कमेंट ज़रूर हमें लिखें। मिलते हैं श्याम भक्तों एक नई video के साथ, तब तक के लिए आप सभी श्याम भक्तों को jai shree shyam.